अस्सलाम वालेकुम and welcome back to another video. कैसे हैं आप सब? होपफुली सब ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी हूँ फ़ाइन और मज़े में। तो जी आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ very easy and quick recipe जो कि बहुत इजी बनेगी। आप लोग ट्राई करिएगा और इसको ज़रूर बनाकर खाइएगा। ये है पिज़्ज़ा की रेसिपी। तो सबसे पहले हमने पिज़्ज़ा बनाने के लिए दो कप मैदा ले लेना है, उसको अच्छे तरीके से स्टेन कर लेना है क्योंकि आजकल मौसम है बरसात का तो इसमें कुछ इंसेक्ट्स जो है ना वो पैदा हो जाते हैं तो उसको हमने रिमूव करना है। तो इसलिए सबसे पहले मैंने दो कप मैदा लेके उसको छान लिया है। उसके बाद हमने एक बाउल लेना है, उसके अंदर टू टेबल स्पून जो है वो ईस्ट के डाल देने हैं। भर भर कर नहीं डालने आपने, बस नॉर्मल जो है ना उसकी फिलिंग करनी है और डाल देने हैं। फिर ये हमने एक टेबल स्पून जो है इसमें सॉल्ट का ऐड कर देना है। वन एंड हाफ़ टेबल स्पून जो है इसमें शुगर का जाएगा। उसके बाद हमने इसमें ऑयल जो है वो टू से थ्री टेबल स्पून जो है वो ऐड कर देने हैं। ये मैंने थोड़े थोड़े भरे थे इसलिए फिर आपको फोर लग रहे होंगे, तो मैंने कम कम भर के फिर डाले हैं। उसके बाद हमने इसमें एक कप का चौथाई हिस्सा जो है वार्म जो मिल्क है वो ऐड कर देना है और इसको अच्छे तरीके से हमने मिक्स कर लेना है। मिक्स करने के बाद इसको पाँच मिनट के लिए हमने रख देना है। उसके बाद हमने इसमें दो कप जो है मैदे के वो ऐड कर देने हैं और इसको अच्छे तरीके से विस्क की मदद से ऐसे हमने मिक्स कर लेना है और वार्म वाटर के साथ हमने इसको नीट करना है। तो यहाँ पे ये देखें जी मैंने इसमें वाटर ऐड किया है और उसके बाद एक इसकी रफली डो बना ली थी और उसको रख दिया था। फिर उसके बाद इसको मैंने अच्छे तरीके से गूंदा है। डो को जितना गूंदे उतनी मज़े की आपकी डो बनती है, उतनी ही राइज़ होती है। तो यहाँ पे ये देखें मैंने इसको फिर पाँच मिनट के लिए रख दिया था और फिर मैंने एक जो है कटिंग बोर्ड ले लिया, उसको अच्छे तरीके से साफ़ किया है। उसके ऊपर दोबारा से मैंने डो जो है उसको निकाल के ऐसे मैंने दोनों हाथों की मदद से इसको अच्छे तरीके से फोल्ड कर कर के नीट किया है। ये देखें आपके सामने है कि डो जो है वो राइज़ होना शुरू हो गई है हाथों में तो इसलिए आपने इस चीज़ का मेक श्योर कर लेना है कि आपने इसको थोड़ा थोड़ा ऑयल और वार्म वाटर लगाते जाना है हाथों को और इसको ऐसे गूंदते जाना है। After five to ten minutes आपकी जो डो है वो बन के तैयार हो जाएगी। इसको हमने अच्छे तरीके से ऐसे गूंद के तो हमने इसको रूम टेम्परेचर में या फिर माइक्रोवेव ओवन में या फिर ऐसी जगह पे रख देना है जहाँ पे इसको हवा ना पड़े और इसको कूलिंग ना पड़े, ये ठंडी ना हो। तो ये देखें जी दस मिनट तकरीबन हो गए हैं, इसको मैंने गूंद लिया है। दोनों हाथों की मदद से ऐसे फोल्ड कर कर के आपने इसको गूंदना है। जितना आप इसको अच्छे तरीके से गूंदेंगे डो उतनी ही मज़े की तैयार होगी। तो ये तैयार हो गई है। अब हम इसको ऐसे कवर करके रख देंगे एक बड़ा बाउल बना के। ये देखें आपके सामने है कि हल्की हल्की राइस हाथों में ही होना शुरू हो गई है।
तो इसको हम रख देते हैं ऐसे और आ जाते हैं नेक्स्ट स्टेप पे। नेक्स्ट स्टेप में हम चिकन की मैरिनेशन तैयार करेंगे। उसके लिए हमने फोर टेबल स्पून जो है योगर्ट के लेने हैं। उसके अंदर हमने वन टेबल स्पून है सॉल्ट का ऐड करना और वन टेबल स्पून से थोड़ी सी कम जो है ब्लैक पेपर यूज़ करनी है। दो तीन जो चुटकियाँ हैं वो हमने हल्दी की ऐड करनी है क्योंकि चिकन को कलर आ जाए और दो तीन चुटकियाँ ही हमने इसके अंदर ऐड करनी है रेड चिली की। और यहाँ पे वन टेबल स्पून हमने इसके अंदर ऐड किया है गरम पाउडर मसाला। ऑर्गेनो जो है वो मैंने डाला है दो से तीन पिंच और वन टू पिंच जो है वही ऐड की है मैंने क्रश चिली की। तो ये सारे जो स्पाइसेस ऐड करने के बाद योगर्ट में मिक्स कर लेने हैं। उसके बाद हमने विनीगर में डिप किया हुआ चिकन अच्छे तरीके से वॉश करके रखा हुआ क्यूब्स में कटा हुआ चिकन ऐड कर देना है और इसकी मैरिनेशन जो है वो हमने कर लेनी है। उसके बाद हमने इसके अंदर डाल देना है one tablespoon soya sauce, one tablespoon chilli sauce. तो इसको मिक्स करना है। मिक्स करने के बाद इसको पंद्रह मिनट के लिए हमने रख देना है। पंद्रह मिनट के बाद हमने इसको यूज़ करना है। तो फिर हम आ जाते हैं नेक्स्ट स्टेप में। नेक्स्ट स्टेप में हम अपनी वेजेस जो हैं वो कट कर लेते हैं। सबसे पहले हम एक अदद जो है प्याज उसको जुलियन कट में बारीक काट लेते हैं। उसके बाद एक अदद टोमेटो है हमारे पास, इसको सर्कल्स में हम ऐसे काट लेते हैं। फिर हम अपनी कैप्सिकम्स जो हैं वो भी हम जुलियन कट में ही बारीक काट लेंगे। मेक श्योर कीजिएगा कि उसके जो सीड्स का होता है हिस्सा वो आपने रिमूव कर देना है। तो यहाँ पे ये देखिए आपके सामने है कि इसमें सीड्स नहीं है, बिल्कुल साफ़ हैं। तो कुछ हम जुलियन कट में इस तरीके से काट लेंगे लंबे साइज़ में और कुछ हम गोलाई के साइज़ में काट लेंगे। फिर हमने दो से तीन जो बड़े साइज़ का लहसुन होता है ना, फार्मी लहसुन, उसकी हमने कलियाँ लेनी है, उसको हमने ऐसे छील के चॉप कर लेना है। और तड़के के लिए हमने हस्ब ज़रूरत ऑयल का यूज़ करना है। ऑयल जब प्री हीट हो जाए तो उसके अंदर हमने जो गार्लिक है पिसा हुआ वो डाल देना है और इसको अच्छे तरीके से गोल्डन ब्राउन कर लेना है। जब गोल्डन ब्राउन हो जाएगा तो उस उस स्टेप पे आके हमने इसके अंदर मैरिनेट किया हुआ चिकन ऐड कर देना है और इसको हमने डीपली कुक करना है और डीपली रोस्ट करते जाना है। ये इजीली गल जाएगा क्योंकि ये विनीगर में डिप किया हुआ चिकन है तो इजीली आपका स्मूथ हो जाएगा और टेंडर हो जाएगा। तो यहाँ पे ये देखें हमने इसको स्टीम में ही पकाना है, इसमें पानी का एक भी छींटा नहीं लगाना, जस्ट हमने इसको लो फ्लेम पे पकाना है और स्टीम देते जाना है और कुक करते जाना है। तो ये देखें आपके सामने है कि स्टीम से चिकन जो है वो गल के तैयार हो चुका है, पक चुका है। तो आ जाते हैं फिर हम अगले स्टेप पे। तो यहाँ पे हमने, मैंने मीडियम साइज़ के दो पिज़्ज़ाज़ बनाने हैं, तो इसलिए मैंने इनको ऐसे कर लिया है कि दो हिस्सों में तकसीम कर लिया है। इसको डो को ऐसे गोल बड़ा पेड़ा बना के तो इसको दो हिस्सों में मैंने तकसीम कर लिया है। उसके बाद मैंने।
पिज़्ज़ा के मोल्ड को मैंने ग्रीस किया और हाथों की मदद से इसके अंदर एक जो पेड़ा है, एक हिस्सा है, वो इस तरह से स्प्रेड कर दिया। इजीली स्प्रेड हो जाता है। इसके किनारे थोड़े थोड़े हमने इस तरीके से साथ करके फोल्ड करते जाना है, थोड़े मोटे बनाने हैं और इसके अंदर हम नेक्स्ट स्टेप में लगाएंगे pizzasauce। ये देखिए आपके सामने है। टू थ्री टेबल स्पून मैंने इसमें ऐड किया, ज़्यादा नहीं किया और इसको ऐसे स्प्रेड कर दिया है। उसके बाद मैंने कुक किया हुआ जो रोस्ट किया हुआ चिकन है वो ऐड कर दिया है। फिर इसके ऊपर हमने लगानी है वेजिस, जिसमें कैप्सिकम्स, टोमेटोज़, प्याज, ये सारी चीज़ें हमने इस तरीके से लगा देनी है। एक और बात मैं आपको बताना भूल गई कि अगर आपको ज़्यादा वेजिस पसंद है तो आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें ज़्यादा वेजिस का यूज़ कर सकते हैं। इसमें कॉर्न सीड का यूज़ कर सकते हैं जो कि हमने बॉईल करके रखी होती हैं। इसके बाद जी मैंने इसके ऊपर लगा दिए हैं टमाटोज़, आपके सामने है। फिर इसके बाद मैंने लगा दिए हैं ब्लैक ऑलिव। मेरे बच्चे बहुत कम ऑलिव पसंद करते हैं इसलिए मैंने बहुत कम लगाए हैं। आपको जितने पसंद हैं आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें चेंजिंग ला सकते हैं। तो ये देखें आपके सामने है, आप मशरूम्स का यूज़ कर सकते हैं और आप इसके ऊपर जो है चेडर चीज़ जो इस तरीके से फैलाएंगे कि ये पिज़्ज़ा सारा जो है वो कवर हो जाए। अच्छे तरीके से पिज़्ज़ा कवर होना चाहिए। इसके बाद भी हम इसके ऊपर ब्लैक ऑलिव के थोड़े से पीसेस लगा देंगे। तो ये देखें पिज़्ज़ा जो है वो अच्छे तरीके से कवर हो गया है। मेल्ट होने के बाद फिर ये ऐसे सब सारे पिज़्ज़े के ऊपर फैल जाएगा। तो ये देखें आपके सामने इसके ऊपर फिर मैंने ऑरिगेनो की एक चुटकी ली और उसको ऐसे स्प्रेड कर दिया, ऑलिव लगाए हैं और इसको प्री हीट जो है 180 डिग्री पे प्री हीट जो हमारा पतीला था उसको मैंने प्री हीट किया हुआ था, तो उसके अंदर फिर मैंने पिज़्ज़ा जो है वो रख दिया है। तो ये देखें आफ्टर 18-20 मिनट्स में पिज़्ज़ा जो है आपका बेक हो जाएगा। ये आपके सामने है, पिज़्ज़ा हमारा बेक हो चुका है अच्छे तरीके से। इसके जो एजेस हैं वो बड़े मज़े के बन चुके हैं, मैंने चेक किया है। और ये देखें फिर इसको मैंने जी निकाल लिया है। अब हम इसकी कटिंग करते हैं और यहाँ पे ये देखें कि पिज़्ज़ा जो मोल्ड है वो थोड़ा गर्म है, इसलिए फिर मैं इसको बड़ी एहतियात से कर रही हूँ। आपके सामने है पिज़्ज़ा की डो नीचे से भी पक गई और अंदर से भी पिज़्ज़ा जो है वो बड़ा यमी बना है और बहुत मज़ा आया। अगर आपको आज की रेसिपी अच्छी लगी है, मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें एंड कमेंट करें। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। टिल then अल्लाह हाफिज़।